नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक गवर्नमेंट परमानेंट वैकेंसी के बारे में। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें ताकि कोई भी डिटेल है वो आपसे मिस ना हो। और ये जो वैकेंसी निकली है ये निकली है Baba Farid university of health sciences के द्वारा, फरीदकोट के अंदर ही ये वैकें-, वैकेंसी होने वाली है और ये यूनिवर्सिटी फरीदकोट के अंदर है। अगर पोस्टों की बात करते हैं तो अलग-अलग प्रकार की पोस्टें हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर हॉस्टल वार्डन की तीन पोस्टें हैं, स्टोर कीपर की छः पोस्टें हैं, इको टेक्नीशियन की दो पोस्टें हैं। इसके लिए बारहवीं पास होने चाहिए, साथ में डिप्लोमा होना चाहिए इको कार्डियोग्राफी के अंदर और एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। गैस, गैस प्लांट टेक्नीशियन की पोस्टें देख सकते हैं और ईसीजी टेक्नीशियन की छः पोस्टें हैं। इसके लिए अगर हम बात करते हैं तो बारहवीं पास होनी चाहिए या इसके इक्विवेलेंट है तो भी अप्लाई कर सकते हैं और एक साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए ईसीजी टेक्नीशियन के अंदर और दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड के अंदर। उसके बाद देख सकते हैं नॉन इंसेन जो इनसेव कार्डियोलॉजी असिस्टेंट की पोस्ट है, इसके लिए बीएससी होनी चाहिए मेडिकल के अंदर, तीन साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड के अंदर काम करने का और साथ में इस इको या टीएमटी या जो होटलर है उसका कोर्स या डिप्लोमा कोर्स किया हुआ होना चाहिए। उसके बाद कार्डियो कैथ लैब की तीन पोस्ट हैं, इसके लिए बीएससी होनी चाहिए मेडिकल क्षेत्र के अंदर यानी, अ, बायो के अंदर और साथ में यदि आपने बीएससी कैथ लैब टेक्नोलॉजी के अंदर कर रखी है बीएससी तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हिटको टेक्नीशियन की दो पोस्टें हैं। उसके बाद देख सकते हैं एएनएम की यहाँ पर तीन पोस्टें हैं और इसके लिए बारहवीं पास होनी चाहिए, साथ में एएनएम का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। यदि आपने मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर का कोर्स कर रखा है और दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी अटेंडेंट की छः पोस्टें हैं, डीजल इंजन मैकेनिक की छ-, एक पोस्ट है, कारपेंटर के यहाँ पर दो पोस्टें हैं, रिसेप्शनिस्ट कम क्लर्क की छः पोस्टें हैं, ऑडियो विजुअल अटेंडर की यहाँ पर अटेंडेंट की दो पोस्ट हैं, वेल्डर की एक पोस्ट है। इनकी जो क्वालिफिकेशन है वो सामने देख के आप देख सकते हैं इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके। उसके बाद डायलिसिस टेक्नीशियन की दो पोस्टें हैं, इसके लिए बारहवीं पास की होनी चाहिए, उसके बाद बीएससी की होनी चाहिए और साथ में एक साल का जो डायलिसिस टेक्नीशियन का कोर्स है वो किया हुआ होना चाहिए और दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड के अंदर। उसके बाद देख सकते हैं डाइसेक्शन हेल जो हल अटेंडेंट है उसकी तीन पोस्ट हैं, इसके लिए मिडिल पास होना चाहिए। स्टाफ नर्स की बात करें तो यहाँ पर ढाई सौ पोस्ट हैं, काफ़ी बढ़िया पोस्ट हैं, इसके लिए द-, बारहवीं पास होनी चाहिए, साथ में बीएससी नर्सिंग और या फिर तीन साल का जो जीएनएम कोर्स है वो किया हुआ होना चाहिए। साथ में पंजाब नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और यहाँ पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, एक्सपीरियंस है तो आपको प्राथमिकता मिल जाएगी। फोटोग्राफर की देख सकते हैं एक पोस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, रेफ्रो कनेक्शनिस्ट की एक पोस्ट है।
रेफ्रो कनेक्शन जो पोस्ट है, लाइफ जो लिफ्टमैन की दो पोस्ट हैं, बायोमेडिकल टेक्नीशियन की दो पोस्ट हैं, इसके लिए मैट्रिकुलेशन होना चाहिए साथ में पचास परसेंट मार्क के साथ। तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंदर। उसके बाद बायोमेडिकल इंजीनियर की एक पोस्ट है, देख सकते हैं। और ये कैटेगरी वाइज पोस्टों का डिवीजन है, इसकी PDF डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। और PDF आप हमारे Telegram चैनल या WhatsApp Group से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। आगे यहाँ पर देख सकते हैं, बात करें तो ये इनका शॉर्ट Notification है, देख सकते हैं यहाँ पर एम्ब्लेमर की पोस्टें हैं, हॉस्टल वार्डन ग्रेड सेकंड की पोस्टें हैं, स्टोर कीपर की हैं, इको टेक्नीशियन की दो पोस्टें हैं, जो गैस प्लांट टेक्नीशियन उसकी चार पोस्टें हैं, ईसीजी टेक्नीशियन की छः पोस्टें हैं और कार्डियोलॉजी असिस्टेंट की एक पोस्ट है, कार्डियक कैथ लैब टेक की तीन पोस्टें हैं, एएनएम की यहाँ पर देख सकते हैं तीन पोस्ट हैं, लाइब्रेरी अटेंडेंट की छः पोस्टें हैं, डीजल इंजीनियर मैकेनिक की एक पोस्ट है और उसके बाद कारपेंटर की भी पोस्ट है, जो रिसेप्शनिस्ट है उसकी भी यहाँ पर छः पोस्ट हैं, ऑडियो विजुअल अटेंडेंट की दो पोस्ट हैं, वेल्डर की भी हैं, डायलिसिस टेक्नीशियन की दो पोस्ट हैं, डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट की तीन पोस्टें हैं और सबसे बड़ी जो वैकेंसी है वो STAFF NURSE की। STAFF NURSE की यहाँ पर ढाई सौ पोस्ट है। इसके लिए इंटरमीडिएट GNM या बीएससी नर्सिंग कर रखा है और पंजाब नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो अप्लाई कर सकते हैं। अन्य भी पोस्टें देख सकते हैं। एज अब अठारह से पैंतालीस साल के बीच में होनी चाहिए और आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो ऑनलाइन टेस्ट या सीबीटी या इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है। पेमेंट की बात करते हैं तो पेमेंट है वो अठारह हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार चार सौ तक आपको मिलने वाला है। अप्लाई करने के लिए BFUHS यानी Baba Farid university of health sciences के ऑफिशियल साइट पर जाना है, Notification को वेरीफाई करना है, ऑनलाइन अप्लाई लिंक पर क्लिक करना है। यदि आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो मेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है, यदि नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन करना है। एप्लीकेशन फॉर्म को पूर्ण रूप से फिलअप करना है। यदि डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं तो उनकी स्कैन कॉपी अपलोड कर दीजिए और एप्लीकेशन फ़ीस वहां पर जमा कीजिए और फॉर्म को लास्ट में सबमिट कर दीजिए। लास्ट डेट जो इसकी रहने वाली है वो रहेगी तेरह जुलाई 2023, यानी तेरह जुलाई 2023 से पहले पहले आप इसको अप्लाई कर दीजिए। काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है यहाँ पर, गवर्नमेंट परमानेंट वैकेंसी होने वाली है। STAFF NURSE की सबसे ज़्यादा ढाई सौ पोस्टें हैं। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे, मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई भर्ती एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।